तो N-DMA की प्रेस कॉंटेंस आप सुन रहे थे जहां उन्होंने बताया कि किस तरह से ये पूरा रस्क्यू आपरेशन चल रहा है उत्रखन देव भूमी है और यहां के तीस तहवार भी बहुत अनूठ है पहाड पर दिपाबनी के 11 दिन बाद एगाज पर बड़ी धूमधाम से मनाया चाता है और इस परव की शांदार जलक दिल्ली में भी दिखाए थी बेज़पी संसेद अनील बलूनी के आवास पर एगाज मनाया किया और इस दोरान वहाद दिगजों का जमाबना लगा ग्री मंत्रिया में ते शहस लेका रहने से अजीद डोभाल नीकारिकर में शरकत की इस दोरान पहाड की संस्कृती की छटा बिखरी नसराई इस परवकी क्या खासियत है और इसे दिवाली के 11 दिन बात क्यों बनाया चाता है यह हम आपको इस रिपोर्ट के जरीए बताते हैं देखिए उत्राखन के लोग परव यहां के इस संस्कृतिक छटा की जीते जागते उदाहर नहीं उन्ही लोग परवों में से एक परवे जो बेहत खास है वह है इगास जिसे पहार पर तो मनाया ही जाता है साथी पहार की लोग जहां भी बसे हों वो इगास जरूर मनाते हैं यह तस्वीरे दिल्ली में बीजेपी सांसत अनिल बलूनी के आवास की है जहां इगास पर वो मनाने के लिए दिगजों का जमावदा लगा राजनेताओं से लेकर कला काल और पत्रकारों से लेकर खेल जगत के बड़े चैने अनिल बलूनी के घर पर जुटे आध्यात्मी गुरु भी इगास मनाने दिल्ली पहुँचे संगीत की मनमोहत्धुन और खोब सुरत रोशनी से सचे आवास पर भैलो खेल कर भव विरूप से इगास का पर्व मनाय गया इस दुरान पहार की संस्कृती की चटा बिक्री आप सब लोग जानते हैं बहुती विख्यात् देश दुनिया में दीपावली का तेहवार मनाया जा चुका है लेकिन उत्राखान के परवती शेत्रों की दीपावली के ठीक ग्यारा दिन बाद एगास मनाने की परंपरा है भगवान राम वनवास से अधा लोटे थे लोगों ने ये जुला कर उनका स्वागत किया था पहाड पर राम के लोटने की सूचना ग्यारा दिन बाद मिली दीपोचों के यारा दिन बाद एगास या फिर बगवाल मनाती हैं एगास बुढ़ी दिवाली की रूप में धूमधाम से मनाय जाता है आतिश बाज़ी के बजाए भैलो खेलनी के परंपरा धोल नगालों के साथ आग के चारो और लोग नेत्र सुभे से दुपहर तक गोवंश की पूजा इगास पर बुमनानी को लेकर एक और मानिता है जिसे गड़वाल की वीर माधो सिंग भंडारी से जोड़ा जाता है गड़वाली सीना ने दिखाई थी वीरता माधो सिंग भंडारी के नितत्र में वेजय हासल की थी गड़वाल की सीना ने दापा घाट तिबबत का युध जीता था दीपावली की ठीक ग्यारमे दिन सीन अपनी घर पहुचने की खुशी उस समय दीपावली मनाई गई थी अनिल बलूनी पहाड की संस्कृति को संजोने और उसे बढ़ावा देनी के लिए हर साल इगास पर भब्यायोजन करती है उनके आवास पर तमाम लोग पहाडी वेस भूशा में नजर आए पहाडी टोपी और धोती कुरते में लोग इगास मनाने पहुचे इस मौके पर केंदरी ग्रेमंत्य अमिशा अनसे अजीर धोबाल गायक जुबिन नौटियार आध्यात्मी गुरु स्वामी चिदानन स्रस्वति और गीरकार प्रसून जोशी समेट आनिलोग उच्सों मनाने समारो में शामित में भार ने अनसे अनसे अजीर गुटाओ अजीर चिदानन स्रस्वत के जुबिन नौटियार पुर्वीशियंग तिरवेन सिंग डावत ने भी कारेकराम में शिर्कत की। इस समारू में कई रंगारंग कारेकराम ग्रिश कये गए। मैं लाला इत हूँ, एक और दीप जलेगा मुझसे, यह आशा लेकर जीवित हूँ, दीपक हूँ, मैं लाला इत हूँ जोती रीती है मुझे निभानी, यह तमरेखा मुझे मिटानी, मुझे धन्स का अंश मिटाना, मुझे किरणपत पर है जाना, मैं आशा लेकर जीवित हूँ, दीपक हूँ, मैं लाला इत हूँ सूर्य पुत्र हूँ मैं उजाल हूँ, मैं उन्नत अंगार भाल हूँ, बिंदु बिंदु झरते जाना है, मुझे तिमिर पीते जाना है, सूर्य पुत्र हूँ मैं उजाल हूँ, मैं उन्नत अंगार भाल हूँ, बिंदु बिंदु झरते जाना है, मुझे तिमिर पीते जाना है बसे यह लक्ष लिए अर्पित हूँ दीपक हूँ मैं लाला ये था आनिल बलूनी के आवास पर ग्रेमंत्री अमिश्या का भब बेस्वागत किया गया एगास की मौके पर शाभी पहार की संस्कृति में डूबे नजर आए उन्होंने पूरे समारों का भरपूर आनंद एनस्या जीट धुबार खोद पहार से है वो उत्राखन की परमपराउं से जुड़े रहते हैं एगास पर जीट धुबार पहारी टोपी पहने नजर आए और उन्होंने सब को एगास की बढ़ाई थी उत्राखन के पूर्विसियं रमेश पोखरियार निशंके तीरस सिंध्राबद सीडियस जनरल अनिल चुहान केंद्री मंत्री स्मितिरानी हरदीपुडी राजियू चंदरशिकर असंकिसियं हे मन्ता बिस्व सर्मा समीथ कई हस्तियों ने शुर्खत की इगासपर्व को लेकर विशेस विधी विधान से पूजा अर्चुना भी की गई राजस सभास सांसत के घर कारक्रम में मंत्रो चार की बीच में पूरा वातवरण आस्था मैं हो गया दिल्ली में इगासपर्व पहाल की छटा बिख्री उत्राखन के लोक और राजवादे ढोल दमाओं की धुन्नी सबका मन महुलिया ढोल नगालों के साथ आग के चारोर लोक नित्र किया गया के लाशके निवासे नम बार बार हो नम बार बार हो आयो शरतिहारी तार बार हो कई लाशित निवार पूरे जी गाय के जुबे नौट यालनी जब मैं धन्य-धन्य हो जाता हूं गीर गाया तो इगास के परवपर शांदार समा बन किया और सब लोग देव भूमी को नमन करने लगी करने मैं दन्य-धन्य हो जाता हूं ऑर दन्य-धन्य हो जाता हूं तूरे ओवेडा, मुच्छे जिसी दाण्यों माँ बेडु पाको बार माशा नरे न ता फलपा को चेता मेरी चेला न जूणा तीनेना न जूणा तीन जेना फूणु पूजा मेरा मेता बाताः चली आए उच्पन चेली वे जाए नाए जाए होगा किक distributions पतांजली के आचारी बाल किष्णे और परमार्थ निकेतन के स्वामी च्यदानन सरस्वती ने कहा कि उत्राखन देवभूमी है और यहां की इस संस्कृती दुनिया के लिए दैवी आशिरवाद है फैलो खिल इगास का मुख्या अकर्शन इगास वगवाल के दिन आतिश बाजी के बजाय फैलो खेलनी की बरंपरा है फैलो को चील की लकडी और तार या रस्सी से ठ्यार किया जाता है चील की लकडियों की छोटी-छोटी गाट एक रस्सी से बानद ही जाते है इसके बाद गाओं के उचे सांट पर पहुँच कर लोग फैलो को आग लगाती है इसे खेलने वाले रसी को पकल कर उसे अपने सिर से उपर से खुमाते वे नत्र करते हैं मानता है कि ऐसा करने से मालक्ष्मी सभी कस्तों को दूर करने के साथ सुख समरिधी देती है भैलो खेलते हुए कुछ गीत गानी व्यंगे मजाग करने की परंपरा भी है पहाड से मैदान तक इगास की धूम देखी गए पौडी जिले में एगास परव की रौनक देखी लोगों ने एक दूसरे को लोग परव की बढ़ाई थी और इसके सन्रक्षों का संकल्प भी रिया घरों में दिये जुलाकर और भैलो खेलकर इसे परव की खुशी मनाई गए तस्पीरों में देखा जा सकता है कि किस सरे से ये परव लोगों के दिलों दिमाग में उटाचा बसा है अनिल बलूनी ने कुछ साल पहले एगास के बहानी उत्राखन के संस्कृति को देश दुनिया के सामने लाने की मोहिम चलाई थी इस मोहिम को चंद वर्शों बाधी बड़ी सफलता हाथ लगी उत्राखन की लोग राजी केतर देश के दूसरे हिस्सों के साथ दुनिया भर में इससे परव को धूंधाम से मना रही है और अपनी परंपराओं और जड़ों से जोड़ रही है टीम न्यूज जिस्टी